महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री anil deshmukh के money laundering केस और transfer posting केस में छानबीन कर रही एजेंसी ईडी को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप देख रहे होंगे, पिछले काफ़ी टाइम से लगातार ईडी जो है पूरी तरह से एक्टिव है और एक के बाद एक कई लोगों को जो है वो पूछताछ के लिए बुला रही है और उनसे जो है पूछताछ भी कर रही है, साथ में ही कई लोगों को गिरफ्तार भी किया है। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में एक अपडेट आ रही है जहाँ पर बताया जा रहा है कि ईडी की टीम ने टोटल 12 आईएएस और ips लेवल के ऑफिसर को जो है पूछताछ के लिए बुलाया था और उनसे जो है पूछताछ की है। आपको बता दूं कि इन सारे के सारे लोगों के ऊपर ईडी को शक है कि इन लोगों को, इन लोगों के, इन लोगों का जो transfer posting किया गया था वो जो है पैसे देकर किए गए थे, इसीलिए जो है ईडी की टीम ने इनको जो है पूछताछ के लिए बुलाया था और उनसे जो है उनका स्टेटमेंट दर्ज कराया है। यही नहीं, ये भी दावा किया जा रहा है कि इसमें कई बड़े खुलासे किए गए हैं जिसकी वजह से आने वाले टाइम पे anil deshmukh और कई बड़े मंत्रियों की मुसीबतें जो है बढ़ जाएंगी। तो कहीं ना कहीं से जो ईडी की टीम है वो लगातार कार्रवाई कर रही है और आईएएस और ips ऑफिसर को लगातार पूछताछ के लिए बुला रही है, क्योंकि उनको शक है कि जो ये आईएएस और ips ऑफिसर हैं इनका जो transfer posting हुआ था इन्होंने पैसे देकर मंत्रियों को काफ़ी ज़्यादा पैसे देकर अपनी transfer posting कराई थी। अब देखते हैं इसमें आने वाले टाइम पे क्या खुलासा होता है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।